नमस्कार आप देख रहे हैं वीके नियूज और मैं हूँ आपके साथ वेशन सूनी वितमंत्री निर्मला सीता रमन द्वारा पेश किये गए बजट में जहां अलग-अलग सेक्टर्स को लेकर कई बड़े बदलाव किये गए हैं ऐसे में भारत का सबसे महत्वापून सेक्टर यानि कृषी शेत्र को लेकर बजट में क्या कुछ कहा गया है ये जान लेना भी बहुत ज़ूरी है क्योंकि गौर तलब है कि भारत की 70% अबादी कृषी पर ही निर्भर करती है ऐसे में बजट में क्रिशी शेत्र को लेकर क्या गोशना की गई है किसानों को कितनी रियायत मिली है ये जानना बेहजुर्बी हो जाता है तो आपको बता दे अपने बजट भाशन में निर्मला सीता रमन ने किसानों की बहतरी के लिए तमाम ऐलान किये है निर्मला सीतरामन ने कहा कृषी से जुड़े स्टार्टप को प्राथ मिक्ता दी जाएगी युवा उध्यम्यों द्वारा कृषी स्टार्टप को प्रोजसाहित करने के लिए कृषी त्वारा कोश की स्थापना की जाएगी वही पशुपालन, डेरी और मतस्य पालन को ख्यान में रखते हुए क्रिशे इडिन लक्षे को बढ़ा कर 20 लाग करोड रुपाय करने का ऐलान किया है सिर्फ इतना ही नहीं वित्मंत्री ने आम बजट में मिलेट्स की पैदावार में इजाफा करने का भी ऐलान किया है मिलेट्स को उनोंने श्री अननाम सम्भोधित करते हुए कहा इसके लिए हम किसानों को प्रोसाहित करेंगे वहीं डिजिटल इंफ्रा फॉर अग्रिकल्चर के जरीए किसानों की समस्याओं के समधान की कोशिश की जाएगी जिससे फसल, मार्केट, इंटेलिजन्स और एग्रिटिक और द्योग एवन स्टार्टप में किसानों को मदब मिलेगी बैराल इस बजट पर आपकी क्या प्रतिक्रिया है हमें जरूर बताएं इस खबर में इतना ही तमाम खबरों के लिए देखते रहें वीके नियूस मध्यपरदेश 36 दिल बोले का देश सुने का